नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका बात नेशन की में। सबसे पहले आप सभी भारतवासियों को तहे दिल से हार्दिक शुभकामनाएं कि आज आपका Chandrayaan-3 चंद्रमा पर के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंच गया है और अपने तिरंगे को उसने लहरा दिया है। Chandrayaan-3 ने चंद्रमा के दक्षिणी पोल पर जो अपना परचम लहराया है, इससे पूरे जो अपना देश है और जो विदेशों में जो भारतीय रह रहे हैं उनका सर जो है फक्र से ऊंचा हो गया है और इसके साथ ही पूरी दुनिया भारत को सलाम कर रही है। भारत का नाम अब उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया जिन्होंने चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग करने में सफलता हासिल की है। isro में भी अब इस पूरे जो ये मतलब ये जो पूरा खुशियों का माहौल है, isro उस पूरे माहौल में समा गया है। और चंद्रमा Chandrayaan-3 जो है वो लैंडर मॉड्यूल की सॉफ्ट लैंडिंग के बाद बेंगलुरु में isro के मिशन ऑपरेशंस को जो कॉम्प्लेक्स है उसमें अभी भी बिल्कुल उत्सव का माहौल बना हुआ है। isro ने ट्वीट करते हुए कहा है कि Chandrayaan-3 अपने लक्ष्य तक पहुंच गया है। इसके साथ ही भारत के लोग भी चांद पर पहुंच गए हैं। अब इसके बाद जो सफल होने के बाद प्रधानमंत्री के वक्तव्य जो है, प्रधानमंत्री ने जो वक्तव्य दिया उससे साफ भारत की जो मंशा है वो फ्यूचर के लिए भारत अब तैयार हो, हो रहा है। उन्होंने बोला है कि भविष्य में बच्चे कहेंगे कि चंदा मामा अब दूर के नहीं, चंदा मामा अब टूर के हैं। यानी भारत ने साफ कर दिया है कि वो अब अगले चरण में भारत के नागरिकों को या मानव युक्त मिशन जो है वो अपना चंद्रमा पर भेजेगा। दोस्तों, चंद्रमा के जो जैसे हमने पहले सेशन में आपको बताया था, उसका डिस्क्रिप्शन में वो लिंक है, आप चाहें तो उसको ओपन करके, मैंने बहुत डिस्क्रिप्शन में वो बताया था कि बहुत डिटेल में कि कैसे चंद्रमा के south pole पर लैंडिंग करना इतना इतना जो है कष्ट भरा है और कैसे उसमें कितने चैलेंजेस हैं, वो सब मैंने पिछले सेशन में आपको बताए थे। फिर भी मैं आपको दोबारा बता देता हूँ कि south pole जो है Chandrayaan-3 की लैंडिंग अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो भारत isro का जो south pole पे जो अपना चंद्रयान भेजा है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि इस हिस्से में काफ़ी ज़्यादा अंधेरा रहता है और किसी देश ने अभी तक यहाँ अपने यान की लैंडिंग नहीं कराई है। बता दें आपको 10 जनवरी 1968 में अमेरिका ने इस ओर अपनी कोशिश जरूर की थी साउथ के साउथ, south pole पे उतारने के लिए। अमेरिका का जो सर्वेयर 7 स्पेसक्राफ्ट था वो दक्षिणी पोल पर उस जगह से काफ़ी दूर लैंड किया था जहां आज Chandrayaan-3 ने लैंडिंग की है। तो पूरे देश में खुशियों का माहौल है और होना भी चाहिए कि एक ऐसा मिशन, दोस्तों isro जो है वो अपने आप में एक मोटिवेशन की कहानी है। आपको मोटिवेशन के लिए किसी, किसी का सेशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मोटिवेशन के लिए कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आप बस एक नाम अपने जहन में लाइए, वो उसका नाम है isro. अरे साइकिल से साइकिल से शुरू किया गया सफ़र आज Chandrayaan-3 तक पहुंच गया है और आगे न जाने कितने परचम isro द्वारा लहराए जाएंगे।
दोस्तों, ये वही isro है हमारा कि पूरी दुनिया हमारी तरफ देख के मजाक बना दी, अपना बनाती थी जब हमने पहला जो अपना स्पेस, जो अपना पहला जो पीएसएलवी है, जो पहला स्पेस क्राफ्ट हो, साइकिल पर रख के असेंबल करके एपीजे अब्दुल कलाम हमारे महान वैज्ञानिक, आज उनकी, आज उनको रियल प्राउड होगा अगर वो जहाँ कहीं से भी अगर ऊपर से पूरा देख रहे होंगे तो उनकी आत्मा को आज शांति मिलेगी कि जिस तरह से जो isro है वो कौन कौन से नए कीर्तिमान छू रहा है। तो, तो जाहिर तौर पे isro एक अपने आप में मोटिवेशन की कहानी है और कि आप सबको isro से सीख लेनी चाहिए कि लगातार जो पिछला चंद्रयान 2 था जैसे जिसमें हम असफल हुए, उससे हमें निराश नहीं हुआ और लगातार उस दिशा की ओर सफलता पाने के लिए लगातार अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता रहा। तो हमारे जो पढ़ने वाले जितने स्टूडेंट्स हैं या जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो भी इससे सीख लें कि कोई एक, एक एग्ज़ाम में अगर उनका रिजल्ट नहीं हुआ तो बैठ नहीं जाना है, अगले एग्ज़ाम की तैयारी जोर शोर से करनी है और इतने कॉन्फिड-, इतने कॉन्फिडेंट होके करनी है कि आ जाए कहीं से भी, किसी भी किताब से, चाहे गूगल से, कहीं से कोई क्वेश्चन आ जाए मैं उसको करके रख दूंगा। ये कॉन्फिडेंस जिस दिन आ गया ना, दुनिया का कोई एग्ज़ाम आपसे नहीं बच सकता, आप सब एग्ज़ामों को फोड़ देंगे। और isro से मोटिवेशन कुछ लीजिए और isro और आज रियल सैल्यूट isro के उन वैज्ञानिकों ने को जिन्होंने दिन रात एक करके Chandrayaan-3 जैसा मिशन जो है बनाया और उसको सक्सेसफुल किया। उसके लिए टीम का हर एक मेंबर, एक स्वीपर से लेके और एक isro जो चीफ हैं उन तक, वो सब आज बधाई के पात्र हैं, वो सब आज सैल्यूट के पात्र हैं कि उन्होंने इतना बड़ा कारनामा देश के लिए कर दिखाया। तो दोस्तों, Chandrayaan-3 की सफल लैंडिंग पर आप सबकी क्या राय है, आप सब कैसा महसूस कर रहे हैं, अपने जो विचार हैं, जो अपनी अभिव्यक्ति है वो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर साझा करें। और, और जो है लगातार जो अपडेट न्यूज़ है Chandrayaan-3 की या देश भर में जो जो घटित हो रहा है उसकी अपडेट न्यूज़ लेने के लिए जुड़े रहें मेरे साथ बात नेशन की।